हेलो फ्रेंड्स, आज हम अब डिस्कस करेंगे कि saturn अगर Leo ascendant, saturn अगर Leo ascendant के फ़र्स्ट हाउस में बैठा हो तो, अगर saturn आपके Leo ascendant है आप और आपके फ़र्स्ट हाउस में बैठा है तो उसका कैसा रिजल्ट होगा। वेल, आपको पता है जी कि Leo is ruled by sun and Saturn is a son of sun, ठीक है। सो इट्स ए मेरे लिए थोड़ा हार्ड प्रिडिक्शन है बिकॉज, uh, सैट वैसे तो देखा जाए तो saturn और सन ऑलवेज, uh, मतलब कभी भी, uh, एक साथ खड़े नहीं होते हैं। They are not at all comfortable with each other, but a father and a son has a different kind of relationship also. Father always look after his son without expressing it, and son also admires his father, even it even it feels he is angry about, uh, angry or frustrated by his father, but he stands by his, his or her father, his father, sorry. तो यहाँ पे मैं बोलूँगा कि थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड इसलिए है because एज एन रिजल्ट देखा जाए तो saturn इज़ नॉट अ, मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा कि not at all comfortable in this house, Saturn is somehow semi comfortable in this house, तो रिजल्ट भी सेमी ही होगा। और मेरा सब, मेरे, मेरी कंफ्यूजन इस बात की है जी कि किसी लोगों के लिए हो सकता है जी कि इस लगन में बैठा हुआ saturn, Leo ascendant में बैठा हुआ saturn काफ़ी अच्छा हो। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा जी कि आप इसको एज एन देखिए जी कि मैं जो प्रिडिक्शन दे रहा हूँ इसके साथ में अपने आप को आप, आप अपने सन को भी देखिएगा। अगर सन आपका एसेंडेंट कहीं अच्छी जगह बैठा है तो Saturn is ought to give you some good result, because it will give it, it will certainly increase the chances of results, it, it will improve drastically. So I hope कि आपका सन कहीं अच्छा बैठा हो, अगर नहीं बैठा है तो भी ये सेमी अच्छा रिजल्ट देगा। नेगेटिव तो होगा लेकिन पॉजिटिव भी होगा, इन बिटवीन चलेगा, मिडल पाथ पे चलेगा। बट आई विश कि आप लोगों के लिए अच्छा रिजल्ट दे। हाल अब देख लेते हैं कि saturn यहाँ बैठे हुए कैसे रिजल्ट देगा। सबसे पहली तो बात यह जी कि अगर आप बिज़नेस करना चाहें तो अगर आपका सन स्ट्रॉन्ग है तो आप कर सकते हैं, बिकॉज सेवन्थ हाउस का ओनर होके क्या जो कि यहाँ पे इलेवेंथ लिखा है तो saturn का हाउस है और एक्वेरियस लगन है। एक्वेरियस लगन क्या है ना, थोड़ा हैप्पी को लगन है saturn का। तो saturn का अगर एक्वेरियस लगन आपके सेवन्थ हाउस में लिखा है तो ऑब्वियसली आप बिजनेस कर सकते हैं। आपके स्पाउस के साथ, आपके स्पाउस आपको हेल्प करेंगे आपके बिजनेस पे, बट उनके साथ आपका कैसा रिलेशनशिप रहेगा उसके बेसिस पे फ्यूचर का बिजनेस कैसे होगा वो पता चलेगा। तो मैं आपसे यही बोलूँगा जी कि अगर आप saturn आपका फिफ्थ हाउस, सॉरी सेवन्थ हाउस का ओनर होकर फ़र्स्ट हाउस में बैठा है तो अपने स्पाउस के साथ अच्छा रिलेशनशिप रखने की कोशिश करिएगा कि आप थोड़े टेम्पर्ड हैं, आप थोड़े गर्म हैं। और गर्म क्या है जी कि saturn पहले तो पसंद करता है तो स्पाउस आपको ये पसंद करेंगे जी कि आप शॉर्ट टेम्पर्ड या गर्म है, लेकिन हो सकता है down the down in the lane मतलब फ्यूचर में जाके वो हो सके जी कि ये सोचें कि why is so angry. So अपने आप को थोड़ा कंट्रोल में रखिएगा। saturn हालांकि आपको कंट्रोल आपको काफ़ी यहाँ पे सपोर्ट करेगा इस बात पे जी कि आप थोड़ा से थॉटफुल होंगे, आप चीज़ों को लेके सोचेंगे, आप थोड़ा सा सोच के काम करेंगे। बट वाइफ के साथ अगर रिलेशनशिप रखना है तो अपने गर्म दिमाग को थोड़ा सा ठंडा रखने की कोशिश करिएगा। इसके साथ में अब मैं आपको ये बोलूँगा जी कि बिज़नेस आपके लिए अच्छा रहेगा। सिक्स्थ हाउस का ओनर होके फ़र्स्ट हाउस में बैठा है, मूल त्रिकोण में लगन में जाके बैठा है, तो आपको लोन और लाइबिलिटीज़ आपको हो, हो सकती हैं, लेकिन उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। लोन लाइबिलिटी से आपको फ़ायदा मिलेगा, हेल्थ इश्यूज थोड़े होंगे लेकिन आप रिकवर हो सकते हैं, रिकवर हो जाएंगे, लेकिन आपका हेल्थ फिर भी सेम ही रहेगा, उतना अच्छा नहीं रहेगा। लोन लाइबिलिटी आपकी ज़िंदगी में हो सकती है, उसको मैं तो बोलूँगा बच के रहिएगा, लेकिन अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन उसकी टेंशन रहेगी आपको, ठीक है। तो अगर आप टेंशन रख के लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। थर्ड हाउस पे देखिएगा saturn यहाँ पे अपनी तीसरी दृष्टि से, हालांकि यहाँ पे वीनस का घर है, तो इस पे यहाँ पे आपके गर्म दिमाग से ही आपके भाई बहन, छोटे भाई बहनों के साथ आपकी कोई प्रॉब्लम होगी, अदरवाइज सब कुछ ठीक रहेगा। और सेवेंथ हाउस को तो देख ही रहा है, तो बिजनेस आपका एवरेज चलेगा। आप वर्क में अगर आप जाते हैं तो अगर वर्क करते हैं, जॉब कर रहे हैं, तो जॉब के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक रहेगा, लेकिन वो भी सेम ही रहेगा। तो आप जॉब भी कर सकते हैं और साइमल्टेनियसली आप क्या बोलते हैं बिजनेस भी कर सकते हैं, और आपके लिए ये saturn वहाँ पे फ़ायदा देगा। आ, आप अपनी मेहनत से कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे और आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। बस अपने दिमाग को थोड़ा सा ठंडा रखिएगा, बिकॉज कभी-कभी saturn यहाँ बैठे बैठे आपको इरिटेट कर देगा, बिकॉज आप करना तो बहुत कुछ चाहते हैं ज़िंदगी में, लेकिन हो नहीं पा रहा होता है, रुक रहा होता है, बिकॉज saturn वो ट्रेड देता है और सन जो है वो फटाफट जलाता है सब कुछ, जल्दी जल्दी करता है, तो इट बर्न्स रैपिडली। बट वो जो बर्न होता है, जब बहुत जल्दी आग जो होती है वो बहुत जल्दी जलती है, लेकिन जलने के बाद जब वो जल रही होती है और अगर उसे फ्यूल मिलता रहे तो उसको जलना, उसकी जल, वो जो फायर देखने की जो एक खूबसूरती है वो भी एक अलग बात होती है। तो you will be kind kind of a famous और ए लीडर पर्सन, लीडरशिप रोल पे आ सकते हैं आप, लेकिन saturn वहाँ पे आपको थोड़ा कंस्ट्रेंट करेगा, तो आपके लिए वो अच्छा हो सकता है अगर आप अपने आप को उसको मैच्योरिटी के लेवल पे लेके आए तो। और अगर आप इमेच्योरिटी में कुछ काम करते हैं या आप इमेच्योरिटी नहीं शो करते हैं, वहाँ पे आपको ये प्रॉब्लम देगा। तो मेरे इस वीडियो को आप पसंद आए तो आप लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यही था मेरा Leo के रिगार्डिंग saturn का फ़र्स्ट हाउस पे होने का क्या रिजल्ट होगा। Thank you.